हेलो गाइस, WEALTH EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस आज मैं आपके लिए पांच स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक लेके आया हूं और एक निफ्टी का व्यू, यानी कि टोटल छह चार्ट एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो आपको पूरा देखना है तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से लॉजिक के हिसाब से आप अपने बाय करने वाले और कहाँ पे बाय करेंगे, तो वो सब आपको समझ में आ जाएगा। तो आपको सिर्फ लेवल नहीं देखने, उसके पीछे का लॉजिक भी समझना है ताकि आप भी अपना चार्ट एनालिसिस खुद से कर सको। तो उससे पहले गाइज आपको अगर टेलीग्राम चैनल है तो आप ज्वाइन करके रख सकते हो। आपने इसमें बेनिफिट ये होगा कि आपको लाइव मार्केट में भी यहाँ पे ट्रेड मिलेंगे और यहाँ पे पिन मैसेज में जाके अगर प्रीमियम टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है तो भी कर सकते हो, वहाँ पे आपको लर्निंग सेशन भी मिलते रहेंगे। तो अभी अपने चलते हैं गाइज। उससे पहले मैं आपको पहले बता देता हूँ कि कल अपने एक वीडियो डाला था मल्टी बैगर स्टॉक का। हर सैटरडे को डालते हैं, वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। अगर कोई स्टॉक लेना चाहते हो तीन से छः महीने के लिए अपने पोर्टफोलियो में, तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल होगा, तो जाके देख सकते हो। तीन बढ़िया स्टॉक है जो low risk high reward setup में आ रहा है, तो वो ले सकते हो। और अगर पहली बार चैनल पर आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। आपको यहाँ पे अलग अलग स्ट्रेटेजी भी सीखने को मिलेगी, इंट्राडे स्टॉक्स भी मिलते रहेंगे और अपने <clears throat> multi bagger भी देते हैं और संडे को निफ्टी का व्यू और स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक देते हैं आने वाले वीक के लिए। तो अभी अपने क्या करेंगे, पहले निफ्टी का व्यू देख लेते हैं। तो निफ्टी का व्यू क्लियर कट अभी भी बाय साइड ही रहेगा, ट्रेडिंग नियर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपको बार बार बोला है, पहले भी बोला था कि पहले अपना निफ्टी का रिजेक्शन लेवल कौन सा था उन्नीस हज़ार, मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर nifty फिफ्टी का मैं आपको एनालिसिस करके बता रहा हूँ, तो वो आपको ध्यान में रखना है। अपने जब निफ्टी यहाँ पे ट्रेड कर रही थी तब मैंने एक हीरो जीरो दिया था सितंबर सीरीज का उन्नीस हज़ार आठ सौ का कॉल। तो बहुत सारे लोग ने बाय भी किया, वो एक सौ पंद्रह पे बाय किया, अभी वो चौंसठ के आसपास चल रहा है। तो गाइज आपको ध्यान में रखना है, जब भी आप कुछ भी चीज़ बाय करते हो तो वहाँ पे आपको पहले रिस्क डिफाइन करना है। अगर वो आपको ओके लगता है तभी आपको उसमें एंट्री लेनी है। बहुत सारे लोग बोल रहे थे, उसमें क्लियर कट लिखा था कि स्टॉप लॉस जीरो, क्योंकि हीरो जीरो ट्रेड है उसमें स्टॉप लॉस नहीं होता, तो वो आपको ध्यान में रखना है। तो बहुत सारे लोग ऐसे बोल रहे थे कि स्टॉप लॉस क्या आएगा, तो वो स्टॉप लॉस नहीं आएगा, लेकिन आपको इसको होल्ड करके रखना है सितंबर सीरीज तक। निफ्टी ऐसे अच्छा सा बाउंस बैक करके आपका जो भी एक सौ पंद्रह वाला ट्रेड है वो आराम से आपको पाँच सौ का टारगेट था, लेकिन वो तीन सौ चार सौ तो आपको मिल ही जाएंगे उसमें, तो वो भी कर सकते हो। अगर किसी ने नहीं किया तो भी अभी चौंसठ पे चल रहा है, तो वो भी आप सितंबर सीरीज का उन्नीस हज़ार आठ सौ का कॉल ले सकते हो, चौंसठ के आसपास चल रहा है। आराम से इसमें अच्छा आपको रिस्क रिवॉर्ड मिल सकता है, क्योंकि अभी खोने के लिए सिर्फ आपके पास चौंसठ पॉइंट है। और जो लोग ने एक सौ पंद्रह पे बाय किया है उनको थोड़ा ज़्यादा लॉस आएगा, लेकिन आपको ध्यान में रखना है जब भी आप एंट्री लो तो आपको रिस्क डिफाइन करना पड़ेगा। अगर आपको ओके लगता है तभी आपको उसमें बाय करना है। तो निफ्टी में अभी भी क्या है, ट्रेंड स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आपको पहले ये वाला बोला था आपने उन्नीस हज़ार तीन सौ के नीचे डेली क्लोज देगा तब एग्जिट करना है। उसके बाद निफ्टी ने फ्राइडे को यहाँ पे क्या किया था, उन्नीस हज़ार दो सौ पचपन जितना लो मारा था। तो तब अपना लेवल चेंज, क्योंकि ये रिजेक्शन कैंडल होती है, तो तब निफ्टी का अपना व्यू कौन सा हो गया था, निफ्टी उन्नीस हज़ार दो सौ पचास के नीचे डेली, जो रेगुलर वीडियो देखते हैं उनको पता ही होगा, उन्नीस हज़ार दो सौ पचास के नीचे डेली क्लोज दे तब अपना व्यू चेंज होगा। तो उसके बाद फ्राइडे को देखोगे तो निफ्टी ने उन्नीस हज़ार दो सौ तीस का लो मारा, लेकिन क्लोजिंग उन्नीस हज़ार दो सौ पचास, यहाँ पे दो सौ तीस का लो मारा और क्लोजिंग कहाँ पे आई, दो सौ पचास के ऊपर आई। तो अभी भी निफ्टी में बाइंग साइड ही है। और अभी आप देखोगे तो ये जो फ्राइडे का कैंडल था, ये ये जो भी फॉल आए उसका लास्ट कैंडल है, आपको लिख के रखना है तो रख सकते हो। ये लास्ट स्विंग था, अगर किसी को लेना है तो ले सकते हो। यहाँ से निफ्टी में अच्छी खासी ऊपर की साइड गिरावट से अभी बाइंग साइड आ सकता है, तो आपको लो रिस्क में निफ्टी मिल रही है। तो ये इसको आप नीचे से भी देखोगे तो एक दो बार ट्रेंड लाइन का भी यहाँ पर सपोर्ट आ रहा है, अभी फिर से यहाँ पर ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट आ रहा है। तो यहाँ से क्या हुआ, यहाँ पे मल्टीपल सपोर्ट है, तो निफ्टी में यहाँ से क्या हो सकता है, रिवर्सल के लिए बहुत बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड मैच हो रहा है। तो रिवर्सल आपको बेचना तो बिल्कुल नहीं है। अभी बहुत सारे लोग सोचेंगे कि इसके नीचे जाएगी तो सीधा बेच देंगे, ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे क्लोजिंग बेसिस अपने ध्यान में रखेंगे। निफ्टी अगर नीचे भी जाती है यहाँ से तो भी क्लोज में भी ऊपर हो जाए तो आपका स्टॉप लॉस होने के चांसेस है, इसीलिए आपको अभी भी क्लोज तो वेट करना है। निफ्टी का अपना व्यू कब चेंज होगा, जो अभी बाइंग साइड है वो सेलिंग साइड कब होगा अभी, क्योंकि ये फ्राइडे का जो लो मारा था उन्नीस हज़ार दो सौ उनतीस का था, तो अपने राउंड फिगर ले लेते हैं उन्नीस हज़ार दो सौ पच्चीस, उन्नीस हज़ार दो सौ पच्चीस के नीचे डेली क्लोज देगा तभी निफ्टी में यहाँ से फॉल आएगा। और निफ्टी का फॉल कहाँ तक जाएगा, अठारह हज़ार नौ सौ तक नीचे की साइड जा सकता है, लेकिन वो बहुत रेयर, बहुत रेयर यानी कि टेन परसेंट चांस है, नाइन्टी परसेंट चांस है कि यहाँ से ऊपर जाएगी। तो आपको अभी बेचने का तो बिल्कुल सोचना ही नहीं है। तो अभी आपको किसी को नई एंट्री लेनी है, अगर जो लोग ने ले ली है वो तो कुछ कर नहीं सकते, उनको आपको होल्ड करके रखना है सितंबर सीरीज के लिए। लेकिन अगर नई एंट्री लेनी है तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर जाएगा तब आपको बाय करना है। जो फ्राइडे का हाई और फ्राइडे का लो बहुत अहम हो जाएगा, यहाँ से ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा। अभी देखते हैं कौन से साइड जाता है। उन्नीस हज़ार दो सौ पैंसठ अभी चल रही है निफ्टी, तो आपको बाय करना है। अगर नई एंट्री लेनी हो निफ्टी में उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस के ऊपर बाय करना है। और इसमें आपको जो भी पोजीशन, इसमें डेली क्लोज का वेट नहीं करना, उन्नीस दो सौ पच्चीस पे आपको एक बार एग्जिट तो कर ही लेना है अगर नई एंट्री लेते हो तो। और यहाँ पे टारगेट मैंने चेंज थोड़ा टाइप करने में गड़बड़ हो गई है, टारगेट रहेंगे वो आपके उन्नीस हज़ार पाँच सौ चालीस के रहेंगे, वो आपको ध्यान में रखना है। उन्नीस हज़ार पाँच सौ चालीस यानी कि दो सौ पॉइंट का आपको रिवॉर्ड मिल सकता है आने वाले एक वीक में। तो निफ्टी को बाय करना है नई एंट्री के लिए उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस। अगर किसी ने लेके रखा है तो वो होल्ड करके रख सकते हो, और आपको एग्जिट करना है अगर आपने समझो कि हीरो जीरो ट्रेड भी लिया है तो निफ्टी अगर डेली क्लोज देती है उन्नीस हज़ार दो सौ पच्चीस के नीचे, तब आप उसमें से एग्जिट भी कर सकते हो, वहाँ तब आपका प्रीमियम बीस तीस रुपीज़ होगा, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है।
तो ये अपना क्लियर कट व्यू हो गया है। निफ्टी को अभी भी बाय करना है उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस के ऊपर, बहुत बढ़िया रैली ऊपर की साइड निफ्टी दिखा सकती है। तो अभी निफ्टी का व्यू हो गया। अभी मैं आपको पांच स्टॉक बताऊंगा जो आपको करना क्या है, बाय करना है, बाय करना है। लेकिन अभी देखो गाइस निफ्टी में थोड़ी तो वीकनेस है ही, तो अभी आपको कोई भी स्टॉक गिरते हुए सीधा बाय नहीं करना। अपने क्या करेंगे, वे, वेट एंड वॉच करेंगे, उसके बाद बाय करने का ट्राई करेंगे। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है V B L. V B L को बाय करने का रीजन कौन सा है, ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट डन है। ब्रेकआउट यानी कि आप देखोगे तो स्टॉक ऊपर गया, रिजेक्शन मारा, ऊपर गया, रिजेक्शन मारा, तो बार बार ये सप्लाई जोन था। उसके बाद आप इसको ब्रेकआउट कैंडल बोल सकते हो। ब्रेकआउट कैंडल के बाद सप्लाई जोन आता है वो डिमांड जोन में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसको आप रिटेस्ट कैंडल बोल सकते हो। तो अभी आपको बाय नहीं करना है, लेकिन जैसे ही रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर जाएगा तो आपको बाय करना है। स्टॉक में फिर से अप ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा और ये आपका फाइनल स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो अभी C M P eight seventy three के आसपास है, तो आपको एट एटी फाइव के ऊपर बाय करना है। आठ सौ पैंसठ का स्टॉप लॉस लगा के नौ सौ तीस के टारगेट एक वीक में स्टॉक दिखा सकता है, लेकिन आपको अभी बाय नहीं करना है, एट एटी फाइव के ऊपर जाएगा तभी वी बी एल को बाय करना है। तो अपना पहला जो स्टॉक हो गया। अभी मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है rallis India. Rallis India guys आपको पता होगा, आपने यूट्यूब ट्रेड में दो तीन बार रेकमेंड भी किया था। जब वो स्टॉक दो सौ पंद्रह सोलह चल रहा था तब अपने स्टॉप लॉस बोला था कि दो सौ ग्यारह का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो वहां से स्टॉक ने अच्छी रैली ऊपर की साइड दिखाई। तो अभी आपको इसको बाय करने का मेन रीजन कौन सा है, दो सौ छब्बीस चल रहा है, ब्रेकआउट एंड ब्रेकआउट पॉसिबल है, अभी हुआ नहीं। आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्या है, डेली चार्ट के ऊपर rallis इंडिया बड़ा सा वॉल्यूम है, आप देखोगे तो ध्यान से तो, लेकिन यहाँ से स्टॉक नीचे आ गया, फिर से ऊपर जाने का ट्राई किया, फिर से नीचे आ गया, अभी फिर से यहाँ पे ऊपर जाने का ट्राई कर रहा है, यानी कि उसका जो सप्लाई जोन है उसके अंदर ही बार बार क्लोज दे रहा है और वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है। आप ध्यान से देखोगे तो जब बढ़ता है तो अच्छे से वॉल्यूम है, गिरता है तो वॉल्यूम इतने खास है नहीं, यानी कि ऊपर साइड ब्रेकआउट दे सकता है। तो आपको इसके ऊपर ही बाय करना है, क्योंकि ये जो ब्रेकआउट कैंडल ट्राई किया था ब्रेकआउट देने का, लेकिन दे नहीं पाया और इसके अंदर ही क्लोज दिया है। तो अभी आपको इसके ऊपर जैसे ही जाता है स्टॉक तो आपको बाय करना है और ये आपका नीचे का एक कैंडल का लो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। और स्टॉक में टारगेट देखोगे तो जैसे ये दो सौ बत्तीस का लेवल क्रॉस करेगा तो उसका कोई भी रिजेक्शन नहीं है, स्टॉक सीधा प्रीवियस में जो हाई मारा था दो सौ सत्तावन दो सौ साठ वहां तक जा सकता है, वो भी वन वे रैली में जा सकता है। तो आपको वो ध्यान में रखना है कि स्टॉक का अभी सी एम पी कितना है, दो सौ छब्बीस है। तो अभी आपको बाय नहीं करना है, दो सौ बत्तीस के ऊपर बाय करना है। दो सौ तेईस का स्टॉप लॉस है, यानी कि आप देखोगे तो आपका नौ रुपीज़ का स्टॉप लॉस आएगा सामने, आपको आराम से इसमें तीस पैंतीस रुपीज़ मिल सकते हैं। तो दो सौ सत्तावन का टारगेट एक से दस दिन में स्टॉक दिखा सकता है। तो आपको rallis इंडिया को अभी बाय नहीं करना है, टू थर्टी टू के ऊपर बाय करना है। अभी मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है marksans pharma. marksans pharma को आपको बाय करना है, उसके पीछे का अपने लॉजिक देख लेते हैं। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है marksans pharma. बाय करने का रीजन कौन सा है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है। सिंपल सा रीजन है, यहाँ पे देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट आ रहा था, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट आ रहा था और स्टॉक ने यहाँ पे भी देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया और जो प्रीवियस में लो मारा था उससे भले हल्का सा पाँच पैसे भी नया लो मारा, यानी कि आपका ये सपोर्ट कैंडल हो गई, वो आपको ध्यान में रखना है। तो इसके ऊपर आपको जैसे ही स्टॉक जाता है तो आपको बाय करना है और ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, यानी कि जो भी ये फॉल आए उसका ये लास्ट स्विंग हो सकता है, यहाँ से स्टॉक में ऊपर जा सकता है, लेकिन वेट एंड वॉच करना है, इसके ऊपर जाएगा तभी आपको बाय करना है। अभी सी एम पी एक सौ दस है, एक सौ बारह के ऊपर बाय करना है, एक सौ आठ का आपको स्टॉप लॉस लगाना है, एक सौ बीस के टारगेट एक वीक में स्टॉक दिखा सकता है, लेकिन वेट एंड वॉच करना है, जैसे इसका हाई ब्रेक करेगा तभी आपको बाय करना है। तो ये अपना तीसरा स्टॉक हो गया जो आपको बाय करना है, लेकिन कंडीशनल बाइंग करना है। अभी गाइज मैं आपको दो स्टॉक ऐसे बताऊंगा जो ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन के आसपास है और लो रिस्क में कभी कोई ऐसा स्टॉक मिलता है तो वहां पे आपको वेट एंड वॉच करना नहीं चाहिए, सीधा बाय करना चाहिए। तो इसमें चौथा स्टॉक रहेगा वो reliance का रहेगा। reliance को आपको बाय करना है लो रिस्क में, अगर स्टॉप लॉस भी हो जाता है तो आपकी पोजीशन साइज परफेक्ट होनी चाहिए। यहाँ पे देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर स्टॉक का नाम है reliance. बाय करने का रीजन कौन सा है, trading in demand zone, trend line का सपोर्ट है। डिमांड जोन यानी कि देखो स्टॉक ऊपर गया, रिजेक्शन मारा, ब्रेकआउट देके ऊपर गया, डिमांड जोन लिया, फिर से ऊपर गया, फिर से डिमांड जोन में आया, फिर से डिमांड जोन में आया, फिर से डिमांड जोन, यानी कि मल्टीपल टाइम स्टॉक क्या कर रहा है यहाँ पे डिमांड जोन में आ रहा है। और इस बार तो देखोगे तो जब ये डिमांड जोन में आया तब उसको बेनिफिट ये हो रहा है कि नीचे से आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे एक दो बार और यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट आ रहा है, यानी कि अच्छा रिवर्सल साइन है, स्टॉक यहाँ से बाउंस बैक करके फिर से ऊपर जा सकते हैं। <clears throat> सेम सेटअप आपको पता होगा आपने त्रिवेणी टर्बाइन में बना था, थ्री सेवेंटी फाइव के क्लियर कट बोला था कि ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, तो वो स्टॉक अभी तीन सौ नब्बे चल रहा है, क्योंकि ये परफेक्ट रिवर्सल पॉइंट होता है स्टॉक का, जहाँ पे उसको डिमांड जोन और ट्रेंड लाइन का सपोर्ट दोनों मिलता है तो वहां से स्टॉक बाउंस बैक करता है ये नाइन्टी परसेंट। तो अभी reliance का सी एम पी कितना है, चौबीस सौ अड़सठ के आसपास है, तो आपको ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, चौबीस सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगाना है, पच्चीस सौ सत्तर के टारगेट एक से दस दिन में स्टॉक दिखा सकता है। तो रिस्क रिवॉर्ड बहुत बढ़िया है, इसलिए आपको इसका वेट एंड वॉच करना नहीं है, सीधा जाके बाय कर सकते हो, लो रिस्क में है। और अगर स्टॉप लॉस भी हो गया तो आपकी पोजीशन साइज प्रॉपरली होनी चाहिए, वो आपको ध्यान में रखना है, रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना है। तो ये अपना चौथा स्टॉक हो गया reliance, आपको बाय करना है लेकिन डिसिप्लिन के साथ बाय करना है। चौबीस सौ चालीस का लेवल बहुत अहम है, अगर वो ब्रेक किया तो नीचे फॉल हो सकता है, उसका ये मतलब नहीं कि आपको बेचना है। <clears throat> मैं आपको सिर्फ बाय का ही रेकमेंड दे रहा हूँ, वो आपको ध्यान में रखना है। अभी गाइज मैं आपको पांचवा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है tata consumer. tata consumer को आपको बाय करना है, यह अपने स्टॉक पहले भी दिया था, एट थर्टी फाइव के आसपास स्टॉक बाय भी हो गया, डेली चार्ट के ऊपर। स्टॉक का नाम है टाटा कंज्यूमर। बाय करने का रीजन, यहाँ पे जब स्टॉक आठ सौ चौवालीस चल रहा था तब हमने बोला था कि आपको इसको, क्योंकि स्टॉप लॉस बहुत दूर आ रहा था, तो वो आपको ध्यान में रखना है। अगर यहाँ पे बाय करते हो तो आपको बहुत बड़ा लॉस आता है, लेकिन आपने बोला था कि आठ सौ पैंतीस पे बाय करना है। स्टॉक अभी आठ सौ बत्तीस तैंतीस चल रहा है, तो अभी भी जो लोग ने बाय नहीं किया तो बहुत अच्छा स्टॉक है। साइडवेज टू बुलिश है, साइडवेज यानी कि स्टॉक का रिजेक्शन एरिया था, ब्रेकआउट देके ऊपर गया, फिर से यहाँ पे डिमांड जोन सपोर्ट लिया फिर से, और यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक साइडवेज में ही जा रहा है, तो यहाँ से ऊपर फिर से जा सकता है। लो रिस्क में आपको बढ़िया सेटअप मिल रहा है। अभी आठ सौ बत्तीस चल रहा है, तो ओपन प्राइस पे टाटा कंज्यूमर को बाय कर सकते हो। आठ सौ बीस का स्टॉप लॉस रहेगा, जो है ये वाला स्टॉप लॉस है। अगर वो ब्रेक किया तो बहुत बड़ी नीचे की साइड गिरावट आ सकती है, वो आपको ध्यान में रखना है। इसीलिए आठ सौ बीस का स्टॉप लॉस लगाना है। आठ सौ साठ के टारगेट एक वीक में स्टॉक दिखा सकता है, तो रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा मैच हो रहा है, इसीलिए स्टॉक को भी ओपन प्राइस पे आप इसको बाय कर सकते हो। स्टॉक का नाम है टाटा कंज्यूमर। तो गाइज मैंने आपको टोटल पांच स्टॉक बताए और एक निफ्टी का व्यू बताया। निफ्टी का व्यू अभी भी क्लियर कट बाइंग साइड ही है, तो आपको बेचने का ट्राई नहीं करना है। लेकिन जो लोग को नई एंट्री करनी है वो उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस के ऊपर निफ्टी को बाय करना है विथ स्टॉप लॉस ऑफ उन्नीस हज़ार दो सौ पच्चीस। और पांचों स्टॉक बहुत बढ़िया है गाइज। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर कुछ भी डाउट हो, कुछ भी आपको पूछना हो स्टॉक के बारे में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं उसका जब भी टाइम मिलेगा तो रिप्लाई देने का ट्राई करूंगा। Guys thank you very much, bye bye, take care. Video को अभी के अभी लाइक करके जाना guys. Thank you, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।